अफगानिस्तान की राजधानी काबूल में आतंकियों ने नागरिकों पर हमला कर दिया जिसमें बच्चों समेत आठ लोगों की मौत हो गई और तीस से अधिक लोग गायल हो गए स्थानिय मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक अलग-अलग जगहों पर तेईस रॉकेट्स फायर के गए थे और यह हमला काबूल के ग्रीन जोन में किया गया था जहां कई अमसी और अंतराश्विय कंपनिया स्थित हैं इंटीर मिनिस्ट्री के वक्ता तारीकरियन ने कहा कि आतंकियों ने एक छोटे ट्रक से रॉकेट डागे और अब यह जांच की जा रही है कि शहर में ये ट्रक ने बिना किसी के नजर में आये कैसे अंटिली उन्होंने आगे कहा कि शुरुआती जानकारी के अनसार अब तक आठ लोगों के मारे जाने और 31 लोगों के घायल होने की खबर है और यह आकड़ा अधिक भी हो सकता है कुछ स्थानी लोगों ने रॉकेट डागने और हमले के वीडियो शूट कर सोशल मीडिया पर शेयर किये हैं जिनमें इमारतों और गाड़ियों की खराब हालत देखी जा सकती है अफगानी सरकार और तालिबान के वीच शान्ती वारता के बावजूद ऐसे हमले और अधिक बढ़ गया है कुछ समय पहले काबुल युनिवर्सिटी और काबुल स्थित्क गुरुद्वारा पर भी अटैक किया गया था जिसमें कई लोगों की जान चली गई थी हलाकि तालिबान ने इस हमले को नकारते हुए कहा कि हम ऐसे पॉब्लिक प्लिसेस पर अटैक नहीं करते हैं केवाएनपोस.com के इस वीडियो में फिलाल इतना ही हमसे जुड़ा रहने के लिए बैल आइकन दबाकर इस चैनल को सब्स्क्राइब कीजे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इससे लाइक और शेयर कीजे